बिस्मिल्ला रह्मान रहीम, अस्सलाम अलेकम, आज हम बना रहे हैं बहुत ही हेल्दी सलाथ, ये ना सिरफ आपको वेट लास करने में हेल्प करेगा, बलके इस से आपकी स्किन भी रिफ्रेश हो जाएगी, तो टाइम जाया किये भी न, शुरू करते हैं इसको बनाना, इसके खीरा कट हो गया, अब हम इसको बॉल में डाल देंगे, एपल हमें चाहिए एक अदर, अब हम इसको कट कर लेंगे, गाजर हमें चाहिए एक अदर, अब हम इसको भी कट कर लेंगे, गाजर काट हो गई है, अब हम शिमला मिरच को बारीक काट लेंगे, शिमला मिरच हमें चाहिए हाफ, छोटे साइज की, बांगोबी के पत्ते चाहिए, दो अदर, अब हम इसको भी बारीक कट कर लेंगे, इस सलाद को आपने किस तरह से इस्तमाल करने हैं, यह मैं आपको आगे जाके बताती हूँ, अब हम टमाटर को कट कर लेंगे, इसके बीज हमने नकाल देने है, चकंदर हमें चाहिए हाफ, इसको भी हम बारीक कट कर लेंगे, अब हम इसमें एक प्याली उबले हुए स्वेथ चने डालेंगे, अब इसमें हम टू टेबल स्पून शेयर डाइड करेंगे, और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, हेल्दी सैलिड यहाँ पे त्यार हो गया है, और इसको मैंने एक चोटे बाउल में ट्रांसफर कर लिया है, आपने कम असकम इतना बाउल ही डेली खाना है सलाथ का, और इसमें मैंने नमक एड नहीं किया, आप चाहें तो आप एक पिंच के जितना डाल सकते हैं, इसके साथ ही आपने फिजी ट्रीन, स्वीर्स और फास्ट पूर्ड को भी स्किप कर देना है, और एक महीने के बाद देखिएगा, आप खुद हैरान हो रहे जाएंगे, इतना इस से आपको फरक पड़ेगा, आई होप के आप लोगों को मेरी ये रैस्पी पसंदाई होगी, मुझे दीजिए इजाज़त, आला हाफीज,